Hello friends, Sangeeta's home tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं किचन के बेसिक से मसाले से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी, बिल्कुल होटल यानी कि रेस्टोरेंट स्टाइल palak paneer की recipe. बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से बनाऊंगी, बहुत कम मसाले में और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना कि क्या बताऊँ। तो आप इसे पराठे, नान, रोटी, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आप भी ये परफेक्ट recipe बना सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ा दो गिलास के लगभग पानी उबलने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे palak. palak को पहले साफ़ करके अच्छे से धो लेना है। palak साफ़ करते टाइम उसके डंठल ना लें, केवल पत्ते ही हमें लेने हैं palak के। और गर्म पानी में इस तरह से डाल के डुबा दीजिए और सिर्फ गर्म पानी में हमें इसे दो मिनट के लिए रखना है। अभी गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे दो मिनट छोड़ देते हैं। तब तक एक मसाला बनाएंगे। उसके लिए मैंने लिया है आठ से दस कली लहसुन की, चार हरी मिर्च ले ली है। हरी मिर्च अपने तीखे के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ डालेंगे एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने मोटा मोटा ही काट के डाल दिया है। अब ले लेंगे दो टमाटर। तो टमाटर को भी रफली मोटा मोटा ही काट के इसमें डाल देंगे क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो इस तरह से मोटा मोटा ही काट के डालेंगे। ये देखिए इस तरह से मोटा मोटा काट के हम टमाटर डाल दिए हैं और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हम हरा धनिया। हरे धनिया से ना टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप ज़रूर डालिए इस पेस्ट में। तो ये देखिए इसको बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तब तक हम देखिए दो मिनट हो चुकी है तो हमारा palak भी ये देखिए ब्लांच हो चुका है। तो इसको निकाल लेंगे और निकाल के तुरंत ठंडे पानी में डालेंगे ताकि इसका कलर वैसा का वैसा रहे, गर्म पानी में नहीं छोड़ना है। और ये देखिए उसके बाद हमने मसाला पीस लिया है। तो ये मसाला हम निकाल के साइड में रख देंगे एक कटोरी में और इसी मिक्सी के जार में हम palak को पीस लेंगे। तो palak को मैंने तुरंत पा, गर्म पानी से निकाल के ठंडे पानी में डाल दिया था। तो palak ठंडा भी हो चुका है, तो इसे डाल देते हैं मिक्सी के जार में। साथ ही इसमें डालेंगे हम बहुत थोड़ी सी चुटकी भर चीनी। इससे क्या होगा कि palak का कलर बिल्कुल ग्रीन रहेगा, चेंज नहीं होगा। तो इसे पीस लेते हैं। तो इसको palak को भी बिल्कुल फाइन पीसना है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सी पेस्ट यानी कि प्यूरी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए अभी सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने तेल डाला है दो चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म होने के बाद डाल देते हैं जीरा और गैस की फ्लेम को कर देते हैं कम। उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा हींग।
दो काली मिर्च डाल देंगे, एक तेज़ पत्ता डाल देंगे, एक इलायची डाली है मैंने और एक ही छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। बस इतने से मसाले काफ़ी हैं। और एक मीडियम साइज़ का प्याज जो कि थोड़ा सा रफली काटा हुआ है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है, पतला भी नहीं है, एक प्याज काट के डाल देंगे और प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा लाइट ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा लाइट ब्राउन रखना है, यानी कि ट्रांसपेरेंट ही हो जाए तब तक ही रखना है, हल्का हल्का ब्राउन होने लग जाए तब तक हमें प्याज को पकाना है। तो ये देखिए प्याज हमारा हल्का हल्का ब्राउन होना शुरू हो गया है। तो बस हमें इतना ही प्याज को पकाना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। उसके बाद जो पेस्ट हमने बना के तैयार की थी, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और टमाटर का, वो वाला पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डाल के अच्छे से चला देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर देंगे तेल में। और जो कटोरी में हमने मसाला निकाला था उसमें थोड़ा सा पानी डाल के ये देखिए मैं धो के भी डाल देती हूँ ताकि कुछ भी मसाला वगैरह वेस्ट ना हो। तो ये देखिए इस तरह से चला देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। एक मिनट पकाने के बाद इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले। तो मैंने लिया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच भर के धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया। क्योंकि ये बेसिक से मसाले हर सब्जी में काम आते हैं, वही मसाले मैंने लिए हैं। तो वो मसाले डाल के अच्छे से मिला देंगे। और अब मसाले मिलाने के बाद हमें अब अच्छे से मसाले को पकाना है, यानी कि मसाले में तेल ऊपर ना आ जाए तब तक पकाना है। तो ये देखिए तेल दिखने लगा है ऊपर, यानी कि हमारा मसाला पक चुका है अच्छे तरीके से। तो ये देखिए ये पहचान होती है मसाले पकने की कि जब भी मसाला तेल छोड़ देगा, ऊपर तेल ते, तेल तैरने लगेगा ना, तब समझ जाइए कि मसाला बिल्कुल अच्छे परफेक्ट तरीके से पक चुका है। तो मसाला पक गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पालक की जो पेस्ट यानी कि प्यूरी जो हमने बना के रखी है वो डाल देंगे। देखिए आप कलर देख सकते हैं, बिल्कुल ग्रीन है। तो इसको भी धो के हम डाल देते हैं, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसे धो के डाल देंगे ताकि हमारी पालक की प्यूरी भी <laughs> वेस्ट ना हो। तो बिल्कुल अच्छे तरीके से मैंने मिक्सी के जार को धो के पानी डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के धोएंगे और उसके बाद डाल देंगे। तो ये देखिए अच्छे से फिर मिक्स कर देंगे, चला देंगे। तो इस ऐसे करने से ना चीनी डाल के अगर आप पालक को पीसेंगे ना तो कलर है ना एकदम परफेक्ट ग्रीन ही रहता है। तो बहुत ही ज़्यादा दिखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी दिखती है। तो आप ज़रूर ट्राई करना ये ट्रिक। तो ये देखिए अब ग्रेवी को थोड़ी देर पकाएंगे धीमी आंच पे।
ये देखिए, दो से तीन मिनट हमने ग्रेवी को पकाई है और ग्रेवी को ये देखिए दो तीन मिनट पकने के बाद देखिए थोड़ी सी हल्की सी थिक भी हो गई है, लेकिन ये परफेक्ट है। तो अब इसमें हम डाल देंगे paneer. तो paneer मैंने यहाँ 200 ग्राम लिया है, जिसको क्यूब में काट लिया है। आप चाहे तो कोई दूसरी शेप में भी कट करके डाल सकते हैं, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, टेस्ट तो वही आना है। तो ये देखिए इस तरह से क्यूब में paneer डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए ग्रेवी की भी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, ना ज़्यादा पतली है ना ज़्यादा गाढ़ी है। तो ये देखिए अब paneer डालने के बाद भी हमें थोड़ा सा और पकाना है ताकि जो ग्रेवी है वो paneer के अंदर भी जाए। तो इसीलिए गैस की आंच को एकदम धीमा करके इसे दो से तीन मिनट और पका लेंगे। अगर आप चाहे तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और ये देखिए फाइनली दो से तीन मिनट के लिए हमारी ग्रेवी यानी कि paneer पकते हुए हो गया है। तो ये देखिए अभी बिल्कुल परफेक्ट palak paneer की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। और बिल्कुल स्वाद ऐसा ना कि आप रेस्टोरेंट जाना भूल जाएंगे। रेस्टोरेंट में कभी paneer, palak paneer ऑर्डर नहीं करेंगे, बोलोगे कि हम तो घर पे ही बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा इसे गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा ऊपर से paneer ग्रेट कर रही हूँ, तो खाने में और भी ज़्यादा मज़ा आता है। जितनी अच्छी recipe दिखती है ना, फिर उसका खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। तो ये लीजिए हमारी palak paneer बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप इसे किसी के भी साथ खा सकते हैं, चावल, रोटी, पराठा, नान, जो मर्जी आए उसके साथ खा सकते हैं। तो कैसी लगी recipe कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर recipe अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।